नमस्कार मित्र, जय माता दी। स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel में। तो कन्या राशि वालों मित्रों, अभी भी वक्त है, संभल जाओ, नहीं तो इतना पछताओगे, इतना पछताओगे कि रो रो कर आपका बुरा हाल हो जाएगा। डंके की चोट पर सच बोलता हूं मित्रों कि यह घटना आपकी खुशियों को मातम में बदल देगी और इस घटना के बाद जिंदगी पहले जैसी भी नहीं रहेगी। दिनांक 10 दिसंबर, 11 दिसंबर और 12 दिसंबर, इन तीन दिनों के महत्वपूर्ण समय अंतराल में आपका जीवन मित्रों बहुत बड़े संकट में पड़ने वाला है। वीडियो बहुत खास होने वाली है, एक एक सावधानियों को बड़े ही ध्यान से सुनिएगा मित्रों, क्योंकि ऐसा वीडियो बार-बार नहीं बनता है। सबसे पहले तो सिर्फ महादेव के सच्चे भक्त ही इस वीडियो को लाइक कीजिएगा और कमेंट बॉक्स में गुरुजी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यम अवश्य लिखिएगा। गुरुदेव आपकी सारी मनोकामनाएं पूर्ण करेंगे। मित्रों, अंतरिक्ष में उपस्थित समस्त ग्रह गोचर एवं नक्षत्रों का प्रभाव आपके जीवन पर गहरा रस डालने वाला है। मित्रों, वीडियो बहुत खास होने वाली है। कौन सी सावधानियां बरतना पड़ेगी, कौन सी चुनौतियों का सामना करना पड़ेगा और कौन सी घटनाएं आपके जीवन में घटेगी, समस्त बातें इस वीडियो में हम आपको प्रदान करेंगे। तो चलिए अब आप सभी का कीमती वक्त गवाए बिना बात करते हैं अगले तीन दिनों के महत्वपूर्ण समय अंतराल की। तो मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि इस समय के अंतराल में अपने प्रेमी जीवन को लेकर आपको बहुत ही ज़्यादा सतर्क रहने की आवश्यकता है, क्योंकि आप दोनों के बीच में कोई तीसरा व्यक्ति आकर आपके रिश्तों को खराब करने की कोशिश करेगा। आपकी उम्मीद एक महक से भरे हुए खूबसूरत फूल की तरह खिलेगी, लेकिन उन उम्मीदों पर पानी भी इतनी ही जल्दी फिरेगा जितनी जल्दी आपकी महक और सुगंध चारों ओर जाएगी। क्योंकि मित्रों, इस वक्त ग्रह स्पष्ट संकेत दे रहे हैं कि आपके जीवन में बहुत सी सावधानियां हैं जो आपको बरतना पड़ेगी। रियल एस्टेट और वित्तीय लेन देन करने से आपको बचना चाहिए। यदि आपने इस समय के अंतराल में पैसों का लेन देन किया और रियल एस्टेट में मित्रों पैसा लगाया तो पैसा डूबेगा ही डूबेगा। विदेश में रह रहे किसी रिश्तेदार से मिला तोहफा आपके लिए मित्रों खुशियां लेकर आएगा। आपके जीवन में पैसों का आगमन होगा, लेकिन पैसे आएंगे पर वह रुकेंगे नहीं, अर्थात टिकेंगे नहीं। आपको पैसों का विशेष ध्यान रखना है। वहीं आपको बता दें मित्रों कि विवादित मुद्दों को उठाने से बचें।
क्योंकि विवादित मुद्दों को उठाने से आपको कुछ भी हासिल नहीं होगा और विदेश में रह रहे किसी रिश्तेदार से मिला तोहफा आपके लिए खुशियां लेकर आएगा। मित्रों, आप डेट पर जा रहे हैं तो मित्रों आपको बता दें कि आपको बहुत सावधानी बरतनी है अपने बोलचाल के लहजे में। कब, कहाँ, कैसे, कितना बोलना है, इस बात का आपको बिल्कुल भी मित्रों पता नहीं है। दफ्तर में लोग आपकी तारीफ करेंगे, हर कोई आपके प्रति आकर्षण होगा, हर कोई आपसे कुछ ना कुछ जरूर सीखने की चाह रखेगा, लेकिन आप सबको सिखाने में मित्रों सक्षम नहीं हो पाएंगे। आपके करीबी लोग आपके करीब आने की कोशिश करेंगे, लेकिन अपने मन को शांत बनाए रखने के लिए आप एकांत में समय बिताना पसंद करेंगे। मित्रों, कभी-कभी आपके चाहने वालों का मेला लगता है, लेकिन चाहने वालों के बीच में ही कुछ ऐसे आस्तीन के सांप भरे रहते हैं जिनसे आपको बचना चाहिए। साथ ही आपको बता देते हैं कि मुमकिन है कि मेहरी या काम वाली बाई की तरफ से कोई परेशानी खड़ी हो जिससे आपके व आपके जीवन साथी का तनाव संबंध है। आपके ऊपर कोई ऐसा घटिया आरोप लग सकता है जिसके बारे में आपने आज से पहले कभी सोचा भी नहीं होगा। मित्रों, अपने घर की स्थितियां बहुत बिगड़ी हुई है, इसे जल्द से जल्द सुधारने का प्रयास करें, नहीं तो परिवार बिखर जाएगा। दादी या किसी बुजुर्ग महिला की सेवा करने से प्रेम संबंध बहुत अच्छे रहेंगे। माता-पिता की सेहत का विशेष ध्यान रखने की सलाह आपको दी जाती है। और आपका कोई करीबी मित्र आपका परिचय किसी खास इंसान से कराएगा जो आपकी सोच पर गहरा प्रभाव डालेगा, जिससे मिलकर आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा और जीवन में सकारात्मकता भी पनपेगी। मित्रों, आपको किसी अज्ञात स्रोत से पैसा प्राप्त हो सकता है। थोड़ा सा ध्यान रखिएगा कि अज्ञात स्रोतों से यदि आपको पैसा प्राप्त हो रहा है तो आपको उस पैसों को टिकाकर रखना होगा, बचाकर रखना होगा, जिससे आपकी कई आर्थिक परेशानियां दूर हो जाएं। बच्चों से बहुत सारी समस्याएं जुड़ी हुई है और बच्चों से जुड़ी समस्याओं के समाधान के लिए थोड़ा समय अलग से निकालें। अपने प्रिय की गैर मौजूदगी में आप खुद को बिल्कुल खाली महसूस करेंगे। मित्रों, व्यापारियों के लिए समय बहुत अच्छा है। व्यवसाय के लिए अचानक की गई कोई यात्रा सकारात्मक परिणाम देगी और चंद्रमा की स्थिति को देखते हुए यह कहा जा सकता है कि आपके पास काफ़ी खाली वक्त होगा, लेकिन बावजूद इसके भी आप वो काम नहीं कर पाएंगे जो आपको करना था। मित्रों, खाली समय है लेकिन फिर भी आपका मन कहीं और ही लगा हुआ है, काम से पूर्ण रूप से भटका हुआ है। ना तो आप अपने जरूरी कार्यों को कर पा रहे हैं और ना ही फिजूल के कार्यों को कर पा रहे हैं।
जीवन साथी की वजह से आपकी कोई योजना या कार्य गड़बड़ हो सकता है, लेकिन धैर्य बनाए रखें और गुस्सा बिल्कुल ना करें अपने जीवन साथी पर, नहीं तो होगा यह कि बेकार के वाद विवाद उत्पन्न होंगे और रिश्ते बिगड़ेंगे। आपको बता देते हैं कि प्रेमी प्रेमिका को लाल या नारंगी रंग की कोई भी वस्तु गिफ्ट करने से आपकी लव लाइफ बहुत ही बढ़िया चलने वाली है। साथ ही मित्रों, आप सभी को बता देते हैं कि अगर आप पर्याप्त आराम नहीं कर रहे हैं तो आप बहुत ज़्यादा थकान महसूस करेंगे। सेहत बहुत बढ़िया है, इस सेहत का मित्रों आपको खास ख्याल रखना है। थोड़ा सा आराम करने पर ध्यान दें, क्योंकि आप एक इंसान हैं, मनुष्य नहीं। मित्रों, आप एक इंसान हैं, माफ़ कीजिएगा, आप एक इंसान हैं, कोई मशीन नहीं जो पूरे वक्त सिर्फ और सिर्फ कार्य ही करते रहें। इसलिए आराम करें। आपको अतिरिक्त आराम करने की जरूरत होगी। अतिरिक्त आय के लिए अपने सृजनात्मक विचारों का सहारा लेने से आपको मित्रों कतराना नहीं है, क्योंकि बच्चे आपको अपनी उपलब्धियों से गर्व का अनुभव कराएंगे। मान सम्मान में आप मित्रों बहुत आगे रहेंगे, छाती फुलाकर पूरे समाज में घूमेंगे। आपको बता दें कि यात्रा के चलते रोमानी संबंधों को बढ़ावा मिलेगा और आपको इस बात का ध्यान रखना है कि हर किसी से रोमानी संबंध बनाने से परहेज करना चाहिए। मित्रों, सेमिनार और गोष्ठियों में हिस्सा लेकर आप कई नए विचार पा सकते हैं और बच्चे खेल कूद में ज़्यादा समय बिता सकते हैं। बच्चों को थोड़ा सा पढ़ाई के प्रति ध्यान रखना चाहिए। मित्रों, ऐसे में माता-पिता को उन पर ध्यान देना चाहिए, क्योंकि चोट लगने की भी संभावना बन रही है। और अपने जीवन साथी के साथ आप प्यार और रोमानियत से भरे पुराने दिन एक बार फिर से जी पाएंगे। वहीं आपको बता देते हैं कि सोते समय तांबे के पात्र में जल रखकर अगली सुबह घर के पास वाले पेड़ की जड़ में उस जल को डालने से सेहत चाहे कितनी भी खराब हो, चाहे कितनी भी गोली दवाई लग रही हो, मित्रों सेहत ठीक हो जाएगी और सारे दुख दर्द दूर हो जाएंगे। खाने पीने की चीज़ों के प्रति आपका अट्रैक्शन बढ़ रहा है, लेकिन कुछ भी खाने से आपको बचना चाहिए, क्योंकि मित्रों अक्सर आपको जो बीमारियां घेरती है वह आपके व्यवस्थित खान पान की वजह से ही घेरती है। आप कुछ भी खाते हैं। आपको बता देते हैं मित्रों, भाई बहनों के बीच के संबंध मधुर रहेंगे। उन संबंधों को जितना हो सके संभाल कर और संजो कर रखें।
जी हाँ, पति पत्नी के बीच में हर छोटी मोटी बात खट्टी मीठी नोकझोंक ही रहेगी, लेकिन आपका जो प्रेमी है उसे गुस्सा बहुत जल्दी आता है। उनके गुस्से पर कंट्रोल रखने की आदत नहीं है तो अपने शब्दों का चयन उचित तरीके से करें और कुछ भी कहने से आपको बचना चाहिए। तो मित्रों, अब आप सभी को बता देते हैं कि वीडियो की समाप्ति यहीं पर होती है। वीडियो अगर आपको अच्छी लगी हो तो हमारी इस वीडियो को लाइक अवश्य कर दीजिएगा और मित्रों कमेंट बॉक्स में गुरु जी का आशीर्वाद प्राप्त करने के लिए श्री शिवाय नमस्तुभ्यं अवश्य लिखिएगा। और दैनिक राशिफल एवं रोजाना ज्ञानवर्धक वीडियो की प्राप्ति के लिए आप सभी मित्रों हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके हमसे अभी।